हेलो फ्रेंड, मैं anand raj आप सबों के बीच। देखिए आज हम मुंगेर यूनिवर्सिटी जो मुंगेर में है उसका हम V V I question Course-3 जो आपका learning and teaching है उसका हम क्वेश्चन लेके आए हैं। देखिए मुंगेर यूनिवर्सिटी का एग्जाम का डेट भी दे दिया है, इसीलिए आप लोग एग्जाम में एकदम युद्ध स्तर पर तैयारी में लग जाइए, क्योंकि देखिए इसमें पर्व भी है तो इसी में आपको समय निकाल के दुर्गा पूजा, इसी में छठ उठ है, इसी में आपको समय निकाल कर पढ़ना होगा, समझे। देखिए एक और चीज़ आपको बताते हैं कि मुंगेर यूनिवर्सिटी का इससे पहले हम कोर्स 1 जो आपका चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप है और कोर्स 2 आपका कंटेम्प्रोरी इंडियन एजुकेशन, उसका हम V V I question करा दिए हैं, समझे। तो जो नहीं देखेंगे प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ पर मिल जाएगा। आज हम Course-3 का है, ऐसे ही कोर्स 4 5 6 7 और 7 जो आपका मेथड है उसका करवा देंगे। देखिए एक और चीज़ आपको बताते हैं कि जो मुंगेर यूनिवर्सिटी है वो पहले भागलपुर यूनिवर्सिटी में, समझे, 2018 में अलग हो गई, तो ये 2019 में फर्स्ट ईयर की एग्जाम ली, यानी मुंगेर यूनिवर्सिटी में बोलिएगा तो पहला जो बीएड फर्स्ट ईयर का एग्जाम हुआ था 2019 में हुआ था, फिर 2020 में हुआ था। ये दोनों का हम क्वेश्चन आज, आज ही डाल देंगे कि देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखना बहुत ज़रूरी है, उसी के बेस्ट पर क्वेश्चन पूछा जाता है, समझे। और इससे पहले आपको देखना है 2016, 17, 18 का क्वेश्चन देखना है तो आपको भागलपुर यूनिवर्सिटी का देखना होगा, वो भी आपको हम डाल देंगे। और आप अभी भागलपुर यूनिवर्सिटी का एग्जाम चल रहा है 20-22 सेशन का, उसका भी आप क्वेश्चन देख लीजिएगा, क्योंकि भागलपुर यूनिवर्सिटी और मौ-, अ, मुंगेर यूनिवर्सिटी दोनों का सिलेबस सेम है, समझे। तो उसका भी क्वेश्चन हम डाल देंगे आपका, वो भी आप देख लीजिएगा। तो चलिए अब क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। लिखा हुआ है V V I question B.Ed 1st year 2021 session 20-22 Munger university Munger course 3 learning and teaching. देखिए आपको मालूम होगा जो कोर्स 1 2 3 है आपका 100 नंबर का होता है, जिसमें 20 नंबर का प्रैक्टिकल और 80 नंबर का थ्योरी होता है, यानी थ्योरी 80 नंबर का होता है, उसी का एग्जाम होता है। तो 80 नंबर में आपका 5 यूनिट रहेगा, 5 यूनिट में आपको 10 क्वेश्चन रहेगा, 10 में से 5 का जवाब देना आता है, एक क्वेश्चन आपका 10 नंबर का रहेगा। तो यूनिट 5 में से पाँचों क्वेश्चन, 5 में से 10 क्वेश्चन आएगा, आपको पाँचों क्वेश्चन कैसे भी लिख के ही आइएगा, समझे। क्वेश्चन छोड़िएगा नहीं, क्वेश्चन पाँचों टच किया तो आपका अच्छा नंबर आएगा, समझे। कुछ भी हो जाए क्वेश्चन छोड़ना नहीं है। तो आइए यूनिट 1 आते हैं। यूनिट 1 में देखिए कोई फिक्स आपका क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा, अधिगम से रिलेटेड है, नहीं सीखना है या उसी को हम लोग लर्निंग कहते हैं इंग्लिश में, तो अधिगम से एक फिक्स आपका क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा। वही क्वेश्चन है आपका कि अधिगम की प्रकृति क्या है, अधिगम के विभिन्न प्रकारों का वर्णन करें, यानी what is the nature of learning, describe the different types of learning. यानी कह रहा है कि अधिगम की प्रकृति क्या है, इसका भी वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। देखिए किसी को नोट्स चाहिए कि नहीं लोग, तो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप कीजिएगा, कुछ पे करना होगा, उसके बाद आपको मिल जाएगा।
पंचानवे छिहत्तर डबल जीरो चौबीस जीरो एक पर कुछ पे कर दीजिएगा, बहुत कम रुपया है, आप पे कर दीजिएगा, आपको मिल जाएगा नोट, समझे। दूसरा क्वेश्चन आपका है कि अधिगम और बुद्धि में क्या संबंध है, उदाहरण के साथ स्पष्ट कीजिए। यानी कह रहा है कि सीखना और बुद्धि, देखिए आप में पास बुद्धि होगा तो आप कोई चीज़ को जल्दी सीख लीजिएगा, तो वही कह रहा है, यानी दोनों एक दूसरे के पूरक है। यानी अधिगम और बुद्धि में क्या संबंध है, उदाहरण के साथ स्पष्ट कीजिए। यानी what is the relationship between learning and intelligence, describe with illustration. फिर आपका देखिए वो एक्स्ट्रा में आप अभिप्रेरणा पढ़ लीजिएगा। देखिए अभिप्रेरणा हर साल पूछ रहा है, समझे, इसीलिए इसको भी देख लीजिएगा क्योंकि अभिप्रेरणा से क्वेश्चन आता ही है। तो वही क्वेश्चन है कि अभिप्रेरणा क्या है, कक्षा कक्ष में एक शिक्षक इसका उपयोग किस प्रकार करेगा, यानी what is motivation, how will way teacher use in it his classroom. तो ये आपका यूनिट वन हो गया। यूनिट वन में आप देख लीजिएगा इतना क्वेश्चन। आइए यूनिट टू में आते हैं। देखिए यूनिट टू, यूनिट टू में आपका क्वेश्चन पूछता है आपके अधिगम के सिद्धांत से। देखिए अधिगम का तीन चार सिद्धांत है, व्यवहारवादी सिद्धांत है, संज्ञानवादी है, मानवतावादी है, फिर आपका ए, क्या उसको बोलते हैं सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत है, समझे। तो इसी सिद्धांत में से आपका क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपका 2020 में आपका पियाजे का पूछ दिया था संज्ञानात्मक सिद्धांत, और फिर आपका मानवतावादी मोसले का पूछ दिया था, मैस्लो का, समझे। तो अब की बार व्यवहारवादी आने का चांस है, समझे। तो देखिए वही क्वेश्चन है कि अधिगम के सिद्धांत का विकास क्रम लिखिए, थॉर्नडाइक के सिद्धांत को स्पष्ट करते हुए इनकी शैक्षिक उपयोगिता को लेकर। देखिए थॉर्नडाइक एक व्यवहारवादी मतलब मनोवैज्ञानिक थे, समझे। तो व्यवहारवादी सिद्धांत का पूछे या आपका पूछे थॉर्नडाइक का पूछे तो आंसर एक ही लिखिएगा, समझे। यानी व्यवहारवादी पूछे या थॉर्नडाइक के पूछे आंसर वही दीजिएगा। वही क्वेश्चन है कि write write the development history of learning theory, describe about Thorndike theory and its education, जो एजुकेशनल यूटिलिटी, यानी जो थॉर्नडाइक थे बिल्लू पर प्रयोग किए थे, समझे। फिर आपका चौथा क्वेश्चन है कि इस व्यवहारवाद के अलावा अधिगम से संबंधित किसी एक सिद्धांत का उल्लेख करते हुए कक्षा शिक्षण में उनके अनुप्रयोग के कम से कम दो उदाहरण दीजिए। देखिए संग व्यवहारवाद के अलावा कर रहा है, अधिगम से संबंधित एक सिद्धांत का उल्लेख है, कोई भी एक सिद्धांत का उल्लेख करना है आपका किससे, व्यवहारवाद के अलावा, व्यवहारवाद छोड़ के कोई भी सिद्धांत हो उसका उल्लेख करना है। जैसे आप संज्ञानवादी का उल्लेख कर सकते हैं, आप सामाजिक सांस्कृतिक का किसी का उल्लेख कर सकते हैं, समझे। तो ये कह रहा है कि व्यवहारवाद के अलावा अधिगम से संबंधित किसी एक सिद्धांत का उल्लेख करते हुए कक्षा शिक्षण में इसके अनुप्रयोग के कम से कम दो उदाहरण प्रस्तुत करें। यानी explain any one theory of learning excluding behaviourism, also discuss it implication in classroom teaching with at least two example. आइए यूनिट थ्री में आते हैं।
देखिए यूनिट थ्री में आपका क्वेश्चन आएगा कि शिक्षण की अवधारणा को स्पष्ट करें, इसके विभिन्न अवस्थाओं की विस्तार से चर्चा करें, यानी define the concept of teaching, describe its various phase in detail, यानी शिक्षण की अवधारणा को स्पष्ट करें, इसके विभिन्न अवस्थाओं की विस्तार पूर्वक से चर्चा करें। छठा क्वेश्चन है, आप कहाँ तक सहमत है कि शिक्षक एक परामर्शदाता, सुगमकर्ता एवं सह अधिगमकर्ता होता है, यानी give your opinion that teacher is a counsellor, facilitator and co learner. समझे, तो क्वेश्चन को घुमाकर भी पूछ सकता है कि <clears throat> शिक्षक कैसे सुगमकर्ता होता है, समझे, ऐसे भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। एक्स्ट्रा में क्वेश्चन दिए हैं कि छात्र केंद्रित या शिक्षा केंद्रित या इसी को बाल केंद्रित भी कहते हैं, समझे, छात्र केंद्रित दे या शिक्षा केंद्र शिक्षार्थी शिक्षार्थी केंद्रित दे या आपका बाल केंद्रित दे, समझे, वही वही मीनिंग होता है। तो ये कह रहा है कि छात्र केंद्रित या शिक्षार्थी केंद्रित शिक्षा से आप क्या समझते हैं, इसमें शिक्षक की भूमिका का वर्णन करें, यानी what do you mean by child centric education, explain the role of teacher in it. यानी आपका 2020 में पूछा था शिक्षक केंद्रित, तो अब की बार बाल केंद्रित आने का चांस है, समझे। तो ये देख लीजिएगा इतना क्वेश्चन यूनिट थर्ड में। देखिए यूनिट फोर में आपका सूक्ष्म शिक्षण या आपका आपका पाठ्य योजना रहेगा ही रहेगा, समझे, क्योंकि ब्लूम टेक्सोनॉमी 2020 में पूछ दिया है, तो इस बार आपका सूक्ष्म शिक्षण या पाठ्य योजना में से फिक्स आपका रहेगा ही रहेगा एक क्वेश्चन। तो वही क्वेश्चन है कि सूक्ष्म शिक्षण क्या है, सूक्ष्म शिक्षण के किन्हीं दो शिक्षण कौशलों का वर्णन करें, समझे, मानी what is the micro teaching, describe any two teaching skill of micro teaching. और छठा क्वेश्चन है, सॉरी आठवां, कि पाठ्य योजना से आपका क्या आशय है, अध्यापन अधिगम की प्रक्रिया में इसकी प्रासंगिकता को लिखिए, यानी what do you mean by lesson plan, write it relevance in teaching learning process, समझे। तो ये क्वेश्चन आपका क्या में हो गया आपका, तो आपका यूनिट फोर में हो गया। इसमें एक और एक्स्ट्रा क्वेश्चन देख लीजिएगा कि कक्षाई शिक्षण की प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले कारकों का विश्लेषण करें, यानी कक्षा शिक्षण भी आएगा कि कक्षा शिक्षण की प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले कारकों का विश्लेषण करें, यानी analysis the factor affecting the process of classroom teaching. अब आइए आपका आते हैं यूनिट फाइव में। देखिए यूनिट फाइव जो है इसमें आपका शिक्षण युक्ति क्वेश्चन रहेगा ही, बहुत वीवीआई क्वेश्चन है। वही क्वेश्चन है कि शिक्षण युक्ति क्या है, प्रभावशाली शिक्षण में ये कैसे सहायक है वर्णन करें, यानी what are the strategy of teaching, how are they helpful for affecting teaching, यानी कह रहा है शिक्षण युक्ति क्या है, प्रभावशाली शिक्षण में कैसे सहायक है वर्णन करें। और दसवां क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखे, वस्तुनिष्ठता बनाम विषयनिष्ठता, यानी ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिविटी वर्सेस सब्जेक्टिविटी। दूसरा है इसमें शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की मुख्य चुनौतियाँ, मतलब कौन कौन चुनौतियाँ है। तीसरा आपका है गैर निरोधी नीति, यानी नॉन, इंग्लिश भी लिख देता है नॉन Non detention policy, detention policy. और आपका डी है मार्किंग बनाम ग्रेडिंग, यानी मार्किंग वर्सेस ग्रेडिंग, समझे। इतना क्वेश्चन देख लीजिएगा, इसी में से आपका रहेगा, समझे। और आपका जल्दी ही कोर्स 4 5 6 7 का भी करवा देंगे और आज ही आपका प्रीवियस ईयर 2019 और 20 दोनों का हम डाल देंगे, समझे। Thank you.